एक महीने तक चले MI junior inter school cricket tournament के nagpur चरण के फाइनल अजनी के सेंट्रल रेलवे क्रिकेट ग्राउंड में खेले गए।
राजेंद्र हाई स्कूल कोठी रोड ने खिताबी डबल पूरा करते हुए गर्ल्स अंडर 15 और बॉयज अंडर 14 सिटी चैंपियनशिप जीती, जबकि Aspire international school Wardha road ने बॉयज अंडर 16 ट्रॉफी जीती। पूर्व भारतीय क्रिकेटर और वर्तमान में मुंबई इंडियंस स्काउट किरण मोरे ने सेंट्रल रेलवे ग्राउंड में विजेता टीमों को ट्रॉफियां प्रदान की। MI junior inter school cricket tournament का तीसरा संस्करण शहर के कुछ प्रतिष्ठित मैदानों में खेला गया, जिसमें 60 से अधिक टीमों के लगभग 1000 क्रिकेटरों ने तीन आयु वर्गों बालक अंडर 14, बालिका अंडर 15 और बालिका अंडर 16 में भाग लिया। पूर्व भारतीय क्रिकेटर और मुंबई इंडियंस के स्काउट किरण मोरे ने इस अवसर पर कहा, टूर्नामेंट में भाग लेने के लिए स्कूलों की प्रतिक्रिया और हौसला देखना बेहद उत्साहजनक है। युवा प्रतिभाओं को निखारना अत्यंत महत्वपूर्ण है और मेरा मानना है कि एमआई जूनियर उन्हें अपने कौशल का प्रदर्शन करने के लिए एक प्रतिस्पर्धी और पेशेवर मंच प्रदान कर रही है। मैं nagpur चरण के सभी विजेताओं को बधाई देता हूं और आशा करता हूं कि वे आगे भी अपनी छाप छोड़ेंगे और अधिक ख्याति अर्जित करेंगे। विजेता टीमें अब मुंबई इंडियंस की कोचिंग टीम के एक सदस्य के मार्गदर्शन में प्रशिक्षण लेने और अमूल्य ज्ञान प्राप्त करने के लिए तैयार है। एमआई जूनियर मुंबई इंडियंस की मालकिन नीता अंबानी द्वारा परिकल्पित एक पहल है, जो शैक्षणिक पाठ्यक्रम के हिस्से के रूप में खेलों को बढ़ावा देने में सबसे आगे रही है और रिलायंस फाउंडेशन के जरिए ईएसए सभी के लिए शिक्षा और खेल सहित जमीनी स्तर पर कई खेल पहलों का नेतृत्व कर रही है।
एम आई जूनियर एक इनिशिएटिव लिया है मिसेस नीता अंबानी, जो हमारे फाउंडेशन के चेयरमैन है, चेयरपर्सन है, और, अ, बहुत कुछ, अ, स्पोर्ट्स में इनिशिएटिव लेते हैं और उनका ये ड्रीम प्रोजेक्ट है। और ये 3 साल से हम लोग कर रहे हैं, थर्ड एडिशन है और 2500 बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं और 200 टीम यहाँ पे पार्टिसिपेट, और बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों। तो हर जगह एक, एक, एक nagpur में होता है, एक पुणे में होता है, एक मुंबई में होता है। तो इतने सारे बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं, इनके लिए एक बहुत एक अच्छा बड़ा प्लेटफॉर्म है, अ, उनका हु-, हु-, हुनर दिखाने का। और यहाँ से मैं तो मानता हूँ, मैं इनको जज नहीं करूँगा, यहाँ से खेलना बहुत इम्पोर्टेंट है। और जब आप खेलते हो उसमें से आपको एक, अ, आपका एक ड्रीम हो जाता है कि मैं कुछ करके दिखाऊँ, और किसमें जिसमें जो टैलेंट है बिल्कुल आगे आएगा। देखो वीसीए के यहाँ पे सिलेक्टर भी बैठे थे, मैचेस देख रहे थे, तो किसी ने अच्छा परफॉर्मेंस, किसी ने एक लड़के ने 504 रन बनाए हैं यहाँ पर, तो उसको भी मौका मि-, दिया जाएगा कहीं ना कहीं। तो आई थिंक ऐसे बॉलर्स भी हो गए, बैटर्स भी हो गए, वी-, विकेट कीपर्स भी हो गए, तो वो जो वीसीए के सिलेक्टर ने देखे हो तो उनको जो मौके मिलेंगे वीसीए को स्टेट रिप्रेजेंट करना, तो ये एक बड़ा प्लेटफॉर्म है। और, अ, एक अच्छी टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज की जाती है with all the facilities, good umpire, scorers, अच्छी विकेट्स है, अच्छी फैसिलिटीज़ है। तो ऐसे इन बच्चों के लिए और क्या चाहिए, आपको एक मैदान मिल जाए तो आई थिंक वहाँ पे आपको बच्चे लोग दिखा सकते हैं उनमें क्या टैलेंट है। तो एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है और ये तो शुरुआत है, और आप आगे आगे बढ़ते जाओ तो जैसे साल जाएंगे इसमें से आपको बहुत क्रिकेटर्स मिलेंगे। और देखो ये है एम आई जूनियर टूर्नामेंट, यहाँ से बच्चे अच्छे खेलेंगे तो फ्यूचर में मैं चाहता हूँ कि वो एमआई के लिए भी खेले। और आपने देखा कि हार्दिक पंड्या, जसप्रीत बुमराह है, काफ़ी क्रिकेटर्स है। आपके जितेश शर्मा भी हमारे टीम में ही थे, एमआई टीम में पहले। आ, उसके बावजूद भी काफ़ी क्रिकेटर्स, अभी तिलक वर्मा है, कार्तिकेय है, जो नए खिलाड़ी आए उन्होंने भी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया है। तो हम लोग सिर्फ आईपीएल प्लेयर नहीं बनाते, हम लोग इंडिया के प्लेयर बनाते हैं, इंडियन टीम के लिए प्लेयर बनते हैं और सुपरस्टार्स प्लेयर बने हैं। तो आई थिंक हमारा काम होता है एक पूरा प्रोडक्ट बनाना, और जो वही हमारे जो हमारे रिलायंस है, हमारे जो जो ओनर्स है हमारे, वो पूरा 110% देते हैं। और उनका जो काम है, हम 12 महीने काम करते हैं। ऐसे नहीं कि हम एक महीने के लिए काम करके दो महीने के लिए टूर्नामेंट आते काम करते हैं, पूरे 12 महीने काम करते हैं। और उसमें से हम लोग अच्छे अच्छे प्लेयर सेलेक्ट करके लेके आते हैं। हमारी एक जो टीम है रिलायंस फाउंडेशन की, वो भी प्राइवेट टूर्नामेंट्स में पार्टिसिपेट करती है, तो अच्छे अच्छे खिलाड़ी को वहाँ पे मौका दिया जाता है। तो आई थिंक एक अच्छी इनिशिएटिव है और मैं चाहता हूँ कि ये आगे बढ़े। और तो ये बच्चों के लिए तो बहुत, मैं इनको देख के मैं बहुत खुश हो जाता हूँ कि इतने सारे बच्चे पार्टिसिपेट किया है उन्होंने यहाँ पर, और एक अच्छी बड़ी टूर्नामेंट खेलने मिलते हैं, मौका मिलता है। कि जूनियर क्रिकेट में आप देखिए पूरे इंडिया में बहुत कम कम टूर्नामेंट्स होते हैं, और ये इनिशिएटिव लिया है और अच्छी बढ़िया ग्राउंड है यहाँ पर, अच्छी फैसिलिटीज़ है। तो मैं चाहता हूँ यहाँ से कोई फ्यूचर में एमआई के लिए भी खेले और इंडिया के लिए खेले। देखो, nagpur के प्लेयर्स को वीसीए के जो टीम है, रणजी ट्रॉफी टीम है, जूनियर क्रिकेट है, मैं काफ़ी उनका क्रिकेट देखता हूँ और ज़बरदस्त टैलेंट है। जैसा उन्होंने इस साल दो अंडर नाइनटीन टूर्नामेंट जीते, I think it's a record के one days and four days भी जीतना आ, आ, इंडिया के लेवल पे। और उनके जो रणजी ट्रॉफी टीम है, उन्होंने रणजी ट्रॉफी जीती है दो बार, ईरानी ट्रॉफी जीती है। तो आई थिंक सही जगह पर है वीसीए क्रिकेट, और उनके काफ़ी प्लेयर्स आईपीएल में भी सिलेक्ट हुए, इंडिया में भी सिलेक्ट हुए। जितेश शर्मा इंडिया के लिए उमेश यादव खेलते आए हुए हैं। तो मैं चाहता हूँ जैसे परफॉर्मेंस करते जाएंगे तो बिल्कुल उनके मौके मिले जाएंगे, मिल, मिलते जाएंगे। और अभी हाल में एक यहाँ पे टेस्ट मैच भी होने वाला है, तो एक ये तो एक कल्चर सिटी है और यहाँ पे क्रिकेट का माहौल तो अच्छा ही है। मैं भी यहाँ पे टेस्ट मैच खेला हूँ, तो मुझे मालूम है यहाँ पे एक क्रिकेट का माहौल बहुत बढ़िया है।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, INBCN NEWS, nagpur.